कल का तो अद्भुत था सर कल का तो बहुत ही।
अच्छा।
मतलब एनर्जी वाज फ्लोइंग परफेक्ट।
हम्म हम्म हम्म। एक मैंने वो दो सरपेंट शेयर करे थे आज, उसका थोड़ा सा फीडबैक बताइए, उसको देखा था आपने?
कौन सा वाला आप?
What WhatsApp पे मैसेज डाला था मैंने।
हाँ देखा था वो एक बिफोर एंड आफ्टर कुंडली स्नेक का फ़ोटो था।
जी। जी।
हाँ तो मतलब वो कुंडली पहले कैसी होती है आफ्टर मेडिटेशन कैसी होती है तो वो देखा था मैंने थोड़ा सा।
नहीं, वो वो वैसे नहीं है वो, मतलब एक कुंडली जो है हमने उस पे बीज मंत्र प्लेस करे हैं सारे के सारे, और सारे मंत्रों को उसी फॉर्म के तौर पे माना है।
हाँ।
तो वो बिफोर और आफ्टर एनर्जी डिफरेंस क्या था वो मैं पूछने का था।
हाँ।
कोई बात नहीं, अभी कर लेते हैं उसको कवर।
हाँ।
नमस्कार अनिल जी।
नमस्कार सर।
जी सर, क्या फीडबैक कल का?
सर कल का फीडबैक मे बी बेटर था। मुझे जब हमने वो कर रहे थे ना, वो मे बी चक्रा वाला कुछ आसन कर रहे थे, जो आप एनर्जी वाला बात कर रहे थे, मुझे I think and होने से पहले जो ना नाभि के पास जो पूरा सर्कल में ना थोड़ा सा ऐसा लगता है जैसे जब स्टीम के ऊपर हम अपना हाथ रख देते हैं, थोड़ा सा वार्म सा लगता है ना, उस टाइप से फील, उस टाइप से कुछ फील हुआ।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी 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 जी। ओके।
अब उस टाइम मैंने मैंने सोचा मे बी समथिंग डिफरेंट हो, तो कुछ मतलब आफ्टर मेडिटेशन भी कुछ दबाने के बाद भी कोई ऐसे पेन when नहीं हुआ। और मैं I think उसके बाद मैंने डिनर भी किया, उसके बाद फिर कोई ऐसा वो नहीं है। बाद में मॉर्निंग में ऐसा कुछ नहीं लगा, मॉर्निंग में फिर मैंने वो किया।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो इसी का पार्ट था या कुछ डिफरेंट?
इसी का ही पार्ट था। कोशिश करा करिए कि एक दफे जो है सुबह उठने के बाद अगर टाइम हो 20-25 मिनट का, तो ये वाला मेडिटेशन जो भी लास्ट मेडिटेशन है उसको रिपीट करके देखा करिए, क्योंकि अभी तो क्या होता है कि हमारा एक फिक्स टाइम होता है, तो उस फिक्स फॉर्मेट में इंफॉर्मेशन भी देनी है, मूवमेंट भी करना है।
ओके,
बट जब सुबह करते हैं फ्री माइंडसेट से ना, तो उसका एक अलग इम्पैक्ट होता है।
ठीक है, ठीक है, बिल्कुल।
ठीक है जी। मोनिका मैम
नमस्ते सर।
नमस्कार जी।
अ, सर अ, कल जब तक अ, ये अम, आज्ञा चक्र तक आया तब तक तो मुझे ध्यान था, उसके बाद फिर कुछ पता नहीं था क्या हुआ क्या नहीं हुआ, बट हाँ एनर्जी <laughs> अच्छा लग रहा था, दिन भर एनर्जी अच्छा रहता है, वो सब अच्छा था।
हम्म हम्म हम्म। Right
मतलब आज्ञा चक्र तक वो थोड़ा कंफ्यूजिंग मूवमेंट था ना, उसके बाद सीधा ही था, तो फिर उसके बाद लॉस्ट हो गया।
right right right.
ठीक बात। जी मंजू मैम, आपका क्या फीडबैक?
सर जो भी आप करवा रहे थे पूरा पता चल रहा था हर चक्र में, जैसे जैसे ऊपर जा रहा था। फिर वापस जब नाभि के पास बैठाए ना, तो उस समय से लेकर अभी तक नाभि में कुछ ना कुछ मूवमेंट हो ही रहा है।
राइट।
हम्म, और नींद बहुत अच्छी आई सर कल रात में,
जी।
और एनर्जी भी पूरा बॉडी में बहुत अच्छा फील हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत दिमाग से ही बहुत काम है।
हम्म।
जिनको भी हीलिंग दिए थे उसके कंप्लीट होने के बाद उन सबको भी बहुत एनर्जी में फर्क पता चला।
राइट। राइट।
हम्म।
तो हमारा फंडामेंटल एफर्ट जो है वो इस चीज के ऊपर हो गया कि ये जो एनर्जी है
हाँ जी सर,
<coughs> उसको इस स्ट्रक्चर से मूव कर रहे हैं तो हर एक के ऊपर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आ रहा है, कोई नेगेटिव इम्पैक्ट के तौर पे नहीं है।
आ रहा है सर, नहीं है सर।
एक बाला, बाला मैम से एक फीडबैक और ले लेते हैं।
सर मैंने लिख दिया because I just did it sir, अभी अभी किया मैंने।
अच्छा।
हम्म, because yesterday I missed the class, तो अभी सुन रही थी, तो, अ, I don't know whether it is started from the Manipur chakra और उसके नीचे से ही ऊपर चला, but I felt the whole thing moving upward sir, that much I could.
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
And then your voice was hardly audible sir for me, so I had to put an effort to lift the mobile and listen. So इसलिए मैं I was awake all the time.
हाँ, वो आवाज, आवाज का तो पार्ट क्या होता है ना, पार्शियली तो मैं भी ट्रांस में चला जाता हूँ ना। देखिए मैं ना एक, एक, एक पार्ट मैं अपना बोलता हूँ, एक 5 सेकंड का डिले है, मतलब मुझे 5 सेकंड लगते हैं, कोई मुझे कोई चीज बोलता है और फिर मैं आगे बोल देता हूँ उसी तरीके से।
हाँ हाँ सर, मैं समझती हूँ। हाँ हाँ। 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 ओ अच्छा अच्छा।
तो वो जो रास्ता बताने वाला जो पार्ट होता है वो कोई इनर गाइडेंस होती है।
हाँ। अच्छा अच्छा।
देखिए कोई चीज ऐसी नहीं है जो मैं किताब से पढ़ के करवा रहा हूँ, किताब से तो मैं जो पार्ट पढ़ता हूँ वो पार्ट होता है, वो मैं पार्ट करता हूँ पूरा का पूरा, रेस्ट एवरीथिंग।
हाँ हाँ। हम्म। हाँ, बहुत ही डिफरेंस है सर। अब अब जो बोलते हैं आप इसको और तब का बहुत ही फर्क है।
हाँ, तो अब
इसलिए I had to put an effort and listen to you sir.
हाँ, वो रोटी पकने में टाइम लगता है ना, पहले कच्ची रोटी होती है फिर धीरे धीरे ब्राउनिंग होती है, तो वो मेरी भी ब्राउनिंग हो रही है।
तो हाँ।
तो वो, वो एस्पेक्ट जो है, मतलब मैंने सिर्फ एक इंटेंशन पुट अप करता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कल कुंडलिनी के बारे में सोचा तो वो मुझे पहले दिन से पता था कि कुंडलिनी, स्पर्म की शेप और जो अपना ह्यूमन बॉडी का जो स्केल्टन है वो सारा एक ही जैसी शेप का है।
हम्म। हाँ।
तो इसलिए मेरे लिए कुंडलिनी कभी भी जो है वो ऐसा नहीं रहा कि वो अन वो मतलब एक अवेकेंड स्टेट में नहीं है, ऐसा नहीं है।
बट उसको कॉन्शियस मानना वो एक पार्ट था। तो आज जब मैंने वो एक नाग की शेप बनाई तो इस हिसाब से कि एक जागृत नाग जो है वो किस तरह से है, तो मुझे लगा कि भाई अगर किसी को कुंडलिनी नहीं समझ में आ रही है तो वो एक स्नेक की ड्राइंग करना शुरू करे, या फिर उस जो स्नेक की जो शेप वाली ड्राइंग जो मैंने शेयर करी थी उस पे बीज मंत्र लिख दे।
हम्म।
तो जब मैंने उसके तौर पे वो बीज मंत्र लिखा तो आप अगर वो वाला इमेज देखेंगे तो आपको उसमें वो सारा पार्ट जो है वो क्लियरली पता चलेगा कि उसमें बाकी सारी बॉडी में मैंने श्रीम लिखा है, कोर सेंटर में लक्ष्मी त्वमश्री तमशी च शा श मु शंडा हश्री वंचे ये वाला मंत्र लिखा, और दूसरा पार्ट लक्ष्मी त्वश्री सत्य शो ऐसे करके।
लिखना शुरू। हाँ, हाँ। हम्म।
तो नौ और चार तेरह, तेरह बीज मंत्र मैंने वहाँ पर लिखकर छोड़े और बाकी सब जगह श्रीम लिखता रहा। अब जब मैंने दोनों, दोनों जो स्नेक्स थे उनकी जो एनर्जी को देखा तो वो एनर्जी डिफरेंस बहुत अच्छा था।
हाँ, हाँ।
तो मैं, मैं मतलब मेरा इंटेंशन क्या था कि जो मेरी कुंडलिनी है मेरे को सारे मंत्र उसी की वजह से पता चले, वो किताब में लिखे हो नहीं लिखे हो, लेकिन ये कुंडलिनी हर बार जो है मेरे शरीर छोड़ती है, फिर परमात्मा के शरीर में जाती है, फिर परमात्मा के शरीर से निकल के मेरे में आती है, ऐसे करके हर जन्म में ये मूवमेंट चल रहा है।
अच्छा, अच्छा।
तो जो मेरी कोडेड इंफॉर्मेशन है बीज मंत्रों की, वो मिल तो मुझे इस कुंडलिनी शक्ति से ही रही है। मैं मेरा पॉइंट समझा पाया?
हाँ सर।
अब क्या है कि जैसे हमने एक प्रोसेस करा, the process, जो प्रोसेस मैंने करा वो मैंने ऑब्जर्व करा कि कोई भी मास्टर, चाहे वो निर्मला जी हो, चाहे वो श्री श्री हो, चाहे कोई भी व्यक्ति रेकी, प्राणिक, एक्स वाई जेड किसी भी डोमेन में हो, उसने ये वाला प्रोसीजर नहीं यूज करा। तो जो मेरा चक्रास का ऑर्डर था, मतलब पहले मैं मणिपुर बोलूँगा, फिर स्वाधिष्ठान बोलूँगा, ऐसे करके मैं नाइन चक्रास में जाता हूँ। बाकी सब लोग सेवन चक्रा की बात करते हैं। एक डिफरेंस ये वाला हो गया, फिर ऑर्डर का फर्क हो गया, फिर एलिमेंट्स का फर्क हो गया। वो सारी चीजें करने के बाद एक एक्सरसाइज जो मैंने निर्मला जी को करते हुए देखा कि वो ऐसे करके वो इस हाथ से इस हाथ को वो घुमाते आए, तो ये, ये मेरा चक्रा है, ये मेरी कुंडलिनी है, ये ऊपर ऐसे करके वो राइज होती जा रही है। ये मैंने उसमें प्रोसेस डिमॉन्स्ट्रेट करा था। मैं एक दफे पीछे बैकग्राउंड हटा दूँ ताकि शायद समझाने में आसानी रहे।
मैंने क्या करा, मैंने अपने हाथ को ऐसे कर लिया, इस तरीके से, ये वाली उंगली अलग कर ली। अब ये तीन हो गए, ये एक हो गया, ऐसे करके ये साढ़े तीन कुंडली मैंने एज्यूम कर ली। ये वाला हाथ जो है ये भी ऐसे रहा, ये वाली फिंगर अलग, ये वाला ऐसे। अब मैंने इमेजिन करा सबसे पहले मणिपुर चक्र, तो मैंने इस हाथ को ऐसे करा जैसे पुली मूवमेंट होता है ना किसी चीज को ऊपर उठाने के लिए, ऐसे करके मैंने इसको ऊपर उठाने का प्रयोग करा।
हाँ सर।
मैं मेरा पॉइंट समझा पाया?
हाँ हाँ।
जैसे दुकानों का शटर जो है वो खोलते हैं ना लोग, तो उसको घुमाते हैं ऐसे करके, जब वो घुमाते हैं तो वो शटर धीरे धीरे ऊपर होने लगता है।
हाँ हाँ।
तो उसी तरीके से मैं मेरी कुंडलिनी को प्रार्थना कर रहा हूँ कि आप ऊपर बढ़ो, ऊपर बढ़ो, ऊपर बढ़ो।
हम्म।
तो अब अगर एक मैं एज्यूम करूँ कि before the start of meditation एक टोकरी है जिसमें एक सांप जो है वो बंद करके पड़ा हुआ है। अब मैंने उस सांप के फन पर हाथ टच करा तो वो एकदम से चैतन्य हो गया, वरना वो जैसे था वैसे ही पड़ा हुआ था, वो एकदम से धीरे धीरे करके ऊपर उठने हुआ। तो मैंने फिर उसको गायत्री महामृत्युंजय मंत्र की शक्ति दी और प्रार्थना करी कि आप ऊपर उठो। तो ऐसे करके मैं उसको ऊपर उठने के लिए प्रार्थना कर रहा हूँ। फिर मैं उसको बार-बार क्या बोल रहा हूँ कि आप ही महालक्ष्मी हो, आप ही महासरस्वती हो, आप ही महासती हो, लक्ष्मी, सरस्वती जी, ऐसे करके जितनी भी देवी देवताओं के बारे में हमें पता है वो और कोई नहीं है, आप ही हो। तो अब मैंने उनको प्रेज करना शुरू कर दिया। अब मुझे तो वैसे भी मैंने उनमें से जितने भी नाम सुने, ऐसा थोड़ी कि मैंने सबको देखा है, तो मेरे सामने जो चीज है मैं उसी को ही सबका एक यूनिवर्सल फॉर्म मानता हूँ, हर एक में एक ही है। तो वो जो अननोन डोमेन है उससे मैं प्रार्थना कर रहा हूँ कि वो राइजिंग हो। अब ये जो राइजिंग है इसको हमें प्रैक्टिस करना है सो that कि with in next week ten days जैसे ही इसका ध्यान करें तुरंत चैतन्य होकर ऊपर जागृत हो जाए। ये पहला पार्ट हो गया जो हम अपने भीतर करेंगे। इस पार्ट की प्रैक्टिस करेंगे कि हमने इमेजिन करा कि हम हाथ ऐसे घुमा रहे हैं और सामने वाले की जो कुंडलिनी है उसको जागृत करने के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। सेम अप्रोच, आँखें बंद करके या आँखें खोल के, बट उसको आपको उसी तरह से इमेजिन करना है। मैं मेरा पॉइंट समझा पा रहा हूं?
हाँ सर।
अब इस प्रैक्टिस को करने से अब लेट सपोज आप जो है कोई बोले कि भाई मेरे पास ये व्यक्ति है, इसको सुनाई नहीं देता, तो मुझे इसकी हीलिंग करनी है।
हम्म।
तो हीलिंग करने के लिए स्ट्रक्चर क्या है, हम उसकी कुंडलिनी अवेकनिंग करेंगे। कुंडलिनी जो है उसी प्रोसेस से बढ़ेगी, तो पहले मणिपुर, फिर स्वाधिष्ठान, फिर विशुद्धि, ओ सॉरी, फिर अनाहत, फिर विशुद्धि, फिर मूलाधार। अब मूलाधार जो है स्काई एलिमेंट है और स्काई एलिमेंट का कनेक्शन लिसनिंग स्किल से है, कान जो है वो वहाँ पर आते हैं। तो मूलाधार चक्र में जाकर हम मूलाधार चक्र को एनर्जाइज करेंगे और उस व्यक्ति के कानों को एनर्जाइज करेंगे।
जैसे ये दोनों का कनेक्शन हम ऑब्जर्व करेंगे, उस कनेक्शन को एनर्जाइज करेंगे तो हम देखेंगे बहुत जल्दी से उस व्यक्ति के अंदर सेम चेंज आएगा जो आपके भीतर आ रहा है।
अच्छा। ओके।
इंटेंशन क्लियर है ना? पहला मेरे को मेरी कुंडलिनी उठानी है, उसका जब अभ्यास हो जाएगा तो सामने वाले की कुंडलिनी उठानी है।
हम्म। सर उठाने के बाद उसको नीचे उतारना है?
नीचे क्यों उतारेंगे?
नहीं।
वो हमेशा वो उठी हुई रहनी चाहिए, उसको कभी नीचे नहीं उतारना।
अच्छा। तो ये आरोहण अवरोहण नहीं होगा?
आपने शेषना आरोहण ही होगा, अवरोहण होगा ही नहीं कभी भी। मैंने कल भी पूरे मेडिटेशन में अवरोहण बोला ही नहीं है। मैंने सिर्फ बोला कि मेरे
नहीं, इसलिए मैं पूछ रही हूँ सर।
एक एक सेकंड पहले मेरी बात एक सुन लीजिए जो मैं कहना चाह रहा हूँ।
हाँ सर।
मैं कहना ये चाह रहा हूँ, मैंने शिवजी को देखा, शिवजी के गले में कोई भी नाग लटका हुआ नहीं पड़ा, चैतन्य है।
हम्म, हाँ।
मैंने विष्णु जी को देखा, वहाँ शेषनाग है, चैतन्य है।
हाँ।
विष्णु जी और लक्ष्मी जी आत्मा स्वरूप हैं और एक चैतन्य नाग है,
हाँ सर।
ठीक है।
हम्म,
वो चैतन्य है, वो किसी भी स्थिति में वापस टोकरी के अंदर नहीं पड़, मतलब वो वैसे नहीं है, तो उसको नीचे नहीं लाना है, उसको कॉन्टिन्यूसली ऊपर ही रखना है।
अच्छा। ओके।
तो और वो कॉन्टिन्यूसली ऊपर ही रहता है, अदरवाइज पूरी बॉडी को आप देखिए हमारी ग्रोथ कभी होती ही नहीं है, मतलब रुकती ही नहीं है। हम एक स्पर्म शेप से एग में जाते हैं, एग से जाइगोट बनते हैं, जाइगोट से हम हंड्रेड ट्रिलियन सेल्स में बढ़ जाते हैं, पर हम कॉन्टिन्यूसली बढ़ते ही जा रहे हैं ना, फिर एक दिन हम इस शरीर को छोड़ के चले जाते हैं।
हम्म।
तो ये जो कुछ भी शरीर का फॉर्म जितना भी है, ये हमारा कुंडलिनी है।
हम्म। अच्छा।
और मतलब नाग जो है वो ग्रेविटेशनल फोर्स का रिप्रेजेंटेशन है, और गरुड़ जो है वो एंटी ग्रेविटी का रिप्रेजेंटेशन है।
हम्म।
मैं मेरा पॉइंट समझा पा रहा हूं?
हाँ सर।
हमारे यहाँ क्या हुआ है कि पूरे सिस्टम को अगर आप ध्यान से देखें, आप विष्णु जी को देखें तो विष्णु जी शेषनाग पे विराजमान है, गरुड़ उनका वाहन है, यानी कि वो ग्रेविटी और एंटी ग्रेविटी को टोटली बैलेंस कर रहे हैं।
हम्म।
ऐसी है ना पूरी जगह।
हाँ सर।
तो जो ये पार्ट है कि मैं अपने आप को परमात्मा बनाना चाहता हूं, तो मुझे मेरी आत्मा की पावर्स को उसके साथ कनेक्ट करना होगा ना।
हम्म।
तो जब मैं अपनी पावर्स को उसके साथ में कनेक्ट कर रहा हूं, तो मुझे जो पहली चीज समझ में आ रही है वो ये समझ में आ रही है कि मेरा कॉन्शियसली चीजों को एक्सेप्ट करना बढ़ना चाहिए।
हम्म।
दूसरी चीज, मेरे को ये इंटेंशन होनी चाहिए कि मैं सबकी हेल्थ को ठीक करूं।
अगर मैं सिर्फ अपनी हेल्थ को ठीक करूँगा तो वो सेल्फिश हो जाएगा। अगर मैं सबकी हेल्थ के लिए विश करूँगा तो वो सोशल ऑब्जेक्टिव हो जाएगा।
हम्म।
सोशल ऑब्जेक्टिव मतलब भगवान का काम, तो भगवान अपना काम खुद करेंगे या हमसे करवाएँगे।
हम्म।
तो सिंपल थ्योरी हो गई ना।
हम्म।
तो मैंने इस तरीके से इस पूरे प्रोसेस को ध्यान करा कि अगर मैं कहीं भी कोई भी काम करता हूँ जो भगवान का काम है, वो चीज मेरे काम अपने आप बना देगी, पर मैं अपने काम को परस्यू करूँगा भगवान का काम इग्नोर करके तो वो काम नहीं होगा।
हम्म।
तो मैंने एक बार सोचा कि अगर मैं ये काम कर ही रहा हूँ तो एक बार ये पंद्रह करोड़ लोगों का बीमारी ठीक कर दूँ। अब मैंने बीमारी ठीक करने के लिए रोज के रोज इंटेंशन डाल दिया। फिर मैंने कहा जब बीमारी ठीक हो गई इन लोगों की, तो जो नेक्स्ट पार्ट है वो ये है कि इन सबकी कुंडलिनी राइजिंग हो जाए।
हम्म। हम्म।
जब इन सबकी कुंडलिनी जागृत हो जाएगी तो ये अगली बार मुझे हीलिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उल्टा ये दूसरे लोगों की हीलिंग कर रहे होंगे, क्योंकि सोशल अवेकनिंग हो गई ना।
ओ। हम्म।
तो मेरा जो इंटेंशन है वो लोगों को रोग मुक्त करना है।
हाँ सर।
तो जब सारे लोग डिजीज फ्री हो जाएँगे तो उनके एक बार का एफर्ट हो गया सबको डिजीज फ्री करने का। अब वो क्योंकि भगवान भी चाहता है कि उसके सारे बच्चे स्वस्थ रहें, तो मैंने वो भगवान वाला काम करा, तो ऑब्वियसली वो जब भी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट होगी हो ही जाएगी।
हम्म।
उसमें ये नहीं होगा कि नहीं भाई इसने ऐसे करा था इसको दंड मिलना है, इसको ऐसे करा था उसको दंड मिलना है। सॉरी, तो जब मैंने उस पार्ट को देखा कि मैं जो कोई चीज भी विश करता हूँ वो हो जाती है, तो क्यों ना कुछ ऐसा विश करूँ जो कि बड़ा यूनिक हो और उसमें भगवान को लगे कि ये तो मेरा काम कर रहा है, तो वहाँ से वो पार्ट खत्म हो जाएगा ना प्रॉब्लम का।
हम्म। हम्म।
अब इसको एपिक वाले प्रोसेस से लेकर चलते हैं। एपिक्स में क्या लिखा हुआ है, रामचंद्र जी अपनी पत्नी को नहीं बचा पाए, लेकिन उन्होंने सुग्रीव को उसकी पत्नी ढूँढने में मदद करी, बदले में उन्हें उसका रास्ता मिल गया जो उनको उनकी पत्नी से जोड़ रहा था।
हम्म।
तो जब हम दूसरे का काम करते हैं तो हमारा ऑटोमेटिकली होना शुरू हो जाता है। तो प्रॉब्लम में यूनिवर्सल डोमेन जो है उसको एड्रेस करने से सबका भला होता है।
अच्छा।
अगर हम सिर्फ अपने अपने हिसाब से सोचते हैं तो क्योस हो जाएगा ना, क्योस में पनिशमेंट आएगा।
हाँ। हम्म।
ये मेरा मतलब था इस पूरे पार्ट का।
सर ठीक है सर।
ठीक है जी। जी भारती मैम, आपका फीडबैक।
कल काफी स्ट्रोंग एनर्जी थी और बहुत हैवी लग रहा था, बाद में भी मतलब एब्जॉर्ब होने में मुश्किल लग रहा था। और उस नींद बहुत गहरी आ रही थी, पर जब सोने गई तो नींद नहीं आ रही थी, बहुत लेट आई, बट जब आई तो बहुत ही गहरी आ रही थी। बट मुझे कहीं कहीं अब दिन में जब सोई तो कुछ स्पिरिटेड टाइप फील आ रहा था कि सपनों में मतलब कुछ इस तरह के दिख रहे थे, या तो क्या क्लीनिंग है या कुछ दिन में भी।
राइट
और सुबह भी उठी तो कुछ ऐसे से विचार आ रहे थे,
हम्म।
तो वो समझ में नहीं आया।
आप नॉर्थ में सर करके सो रहे हो नहीं?
परसों वो बीच बीच में हो जाता है ना रात को, हाँ वही गड़बड़ लग।
हाँ। देखो ऐसा है, एक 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 पार्ट आप समझो, आप जब हम नॉर्थ में सर करके सोते हैं तो जैसे रेडियो की एक फ्रीक्वेंसी होती है, आप एक रेडियो चैनल को दूसरे चैनल पर लेकर जाते हो तो बीच बीच में वो फ्रीक्वेंसी पकड़ता रहता है। जब हम नॉर्थ में सर करके सोते हैं तो हम अपने शरीर के नाभि के नीचे के हिस्से वाले जितनी भी डोमेन्स है, लोअर डोमेन जिनको कहते हैं, हमारा उनसे कनेक्शन बनता है। और जब हम नाभि के ऊपर वाले लोगों से कनेक्ट होते हैं तो हमारा जो भी दैवी शक्तियाँ हैं, तो सुर असुर ऐसे करके दो फंडामेंटल डोमेन मान लेते हैं।
हम्म हम्म
तो वो जो हमारे को फॉर्म्स दिखती हैं, वो फॉर्म्स दिखने का रीजन सिर्फ ये होता है कि बीच-बीच में हम ये गड़बड़ कर लेते हैं कुछ छोटा-छोटा सा। हमें इस वाले प्रोसेस को अगर ब्रेक करना, उसको, उसका एक बड़ा सिंपल सा तरीका है। जब हमारा प्रोसेस में हर चीज में स्लो डाउन आए, इसका मतलब हम नीचे के लोगों से कनेक्टेड है। जब हमारा कोई भी प्रोसेस बहुत तेज हो जाए तो आप समझिए कि हम ऊपर के किसी लोक से कनेक्टेड है। जब भी कोई व्यक्ति बहुत जल्दी जल्दी बोलता हुआ आपको दिखे, बहुत फास्ट एकदम से इंटरप्रिटेशन, बहुत जल्दी से अपनी बात बोल रहा है, तो आप मानकर चलिए कि वो अपने हायर उसमें जो है डोमेन्स में कनेक्टेड है। हायर का मतलब ये नहीं है कि कोई अच्छा या खराब के तौर पर मैं कह रहा हूँ, मेरा कहने का ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये है कि लोअर भी खराब नहीं होता है, उनका एक अलग रोल होता है, ऊपर वालों का एक अलग रोल होता है, वो रोल प्ले है। बट जो हमारा अपना साइकी होता है उसमें वो चीज हमें नेगेटिवली इंड्यूस करी जाती है, जो कि हमें बताया जाता है कि ये एक नेगेटिव डोमेन है। तो जब हम उसको नेगेटिव मानना बंद कर देंगे तो हम नीचे कनेक्ट हो चाहे ऊपर हो, स्पिरिटेड एनर्जी दिख रही है तो क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत थोड़ी हो उसके तौर पे।
हम्म, हम्म।
बट अभी ये क्योंकि सा, सावन का पीरियड है और अभी वो पितृपक्ष भी आएगा, तो जो चीजें दिखती है उसका मतलब सिर्फ ये होता है, मेरे गुरुजी कहते थे जब कभी कोई दिखे तो उस महीने की जब भी अमावस्या पड़े उसमें एक पितरों के लिए थाली निकाल के वो मंदिर में भेज दीजिए।
और
बस इतना करना होता है तो वो बैलेंस हो जाता है एनर्जी प्रोसेस।
सर जब जैसे अभी हम वैसे अपनी रूटीन लाइफ में तो हमें नॉर्मल रहना चाहिए, जैसे अब हम हायर एनर्जी से कनेक्ट रहते हैं ऊपर, तो मेरा बीच बीच में हैवी हो जाता है, मतलब मुझे हैवी एनर्जी फील होने लग जाता है अपनी बॉडी में। फिर वो जब मैं एक्सेस मेडिटेशन करके चलती फिरती इधर उधर करती रहती हूँ या हा- बहुत मंत्रास कर लेती हूँ, तो बीच बीच में मुझे अपर पार्ट हैवी लगता है फिर। तो रूटीन में तो वो नहीं लगना चाहिए, हमें लाइट ही फील होना चाहिए ना।
और रूटीन तो यही कहता है कि हमारे को लाइट फील होना चाहिए।
तो मतलब मैं उतनी एनर्जी रिटेन नहीं कर पा रही, जैसे सर में कई बार अंदर से गर्म या हैवी।
हैवीनेस जो है वो मतलब हाँ मतलब उसका बेसिक
हम्म।
देखिए मैंने मतलब बहुत सारे लोग उसको अलग अलग तरह से लेते हैं, मैंने इसको इस तरह से देखा है कि हर एक व्यक्ति का एनर्जी एब्जॉर्प्शन डिफरेंट होता है, बट जो ब्राह्मण्स का एनर्जी एब्जॉर्प्शन है वो डिफरेंट होता है बाकी किसी भी कास्ट के हिसाब से।
हम्म।
ये मेरा एक मतलब मैंने जितनी बार भी देखा वो एक एस्पेक्ट मुझे समझ में आया। उसका मैं रीजन जो कनेक्ट कर पाया वो ये था, ब्राह्मण्स को फाइनेंशियल एनर्जी नहीं समझ में आती है। फाइनेंशियल एनर्जी का मतलब ये हो गया इसमें मेरा क्या लाभ है वो समझाओ। तो ब्राह्मण्स की जो अपनी सेल्फ वाली जो एनर्जी होती है वो कम होती है, सोशल ऑब्जेक्टिव वाले जो पार्ट होते हैं वो ज्यादा होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक मतलब मेरा एक पार्ट जो डिमॉन्स्ट्रेट करने का है, आपने आज तक अपने पूरी लाइफ में कोई व्यक्ति ऐसा नहीं देखा होगा जो ये बोले कि हाँ भाई पंद्रह करोड़ लोगों की बीमारी ठीक कर दो।
हम्म।
मैं कैसे बोल पाया या मैं कैसे सोच पाया, ये एक बहुत बड़ी सोच हो गई। अगर मैं इसको फाइनेंशियल एस्पेक्ट से देखूं कि पंद्रह करोड़ लोग अगर डायबिटीज फ्री होते हैं तो ये लगभग एक करोड़ टाइम्स एक करोड़ रुपए का इम्पैक्ट अगले पच्चीस साल में आता है।
हम्म।
मतलब एक व्यक्ति साधारण रूप से जिसको डायबिटीज है वो दो हजार रुपए महीने की दवाई खाता है, बारह महीने के पच्चीस हजार रुपए हो गए एवरेज पकड़ लेते हैं, तो अगले पच्चीस साल के हिसाब से लेकर चलते हैं तो साढ़े बासठ लाख रुपए हो गए, सवा छह लाख रुपए सॉरी। तो सवा छह लाख रुपए अगर पंद्रह करोड़ लोगों के हिसाब से मैं लेकर चल रहा हूं तो ये लगभग एक करोड़ रुपए के एक करोड़ बैग है। तो it is a huge money. Ten की power fourteen is a huge money in numbers.
हम्म।
उतना ग्लोबल इंपैक्ट होगा, क्योंकि ये मेरे हिसाब से ये एक नॉन प्रोडक्टिव असेट है। जब भी कोई व्यक्ति बीमार पड़ता है, उसके बीमार पड़ने पर एक घर खत्म हो जाता है, टेक्निकली स्पीकिंग।
घर में बच्चा बीमार पड़े, बड़ा बीमार पड़े, जो भी पड़े, जो अर्निंग मेंबर होता है उसके बीमार पड़ने से एक घर खत्म होता है। तो जो गरीब लोग हैं, आजकल कोई अस्पताल वाला ये तो है नहीं कि बड़ा दयालु दयावान हो गया, आजकल तो सभी को पैसे चाहिए, कोई भी बिना पैसे के काम नहीं।
बट पॉजिटिव नेगेटिव तो दोनों इम्पैक्ट होंगे ना <laughs> कि बिजनेस उस, उस केस का स्लो होगा।
हाँ, तो अब इसको, इसको अगर आप ध्यान से देखो तो it is like कि कोई व्यक्ति स्मैक बेचने का बिजनेस कर रहा है, उसमें पैसा बहुत सारा है। कोई व्यक्ति सिगरेट बेच रहा है, कोई टोबैको बेच रहा है, कोई पैथोलॉजी लैब बेच रहा है, तो ऐसे करके हर व्यक्ति कुछ भी बेच रहा है, बेचने की बात नहीं है, बट उसको कंज्यूम करने के बाद हमारी लाइफ में कुछ अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है। तो किसी व्यक्ति को अगर कैंसर हो रहा है, किसी को मतलब ड्रग एडिक्ट बन गया बच्चा या जनरेशन के तौर पे, तो वो पैसा बरकत नहीं लाएगा। जब वो पैसा बरकत नहीं लाएगा तो उसके इम्पैक्ट बताता हूँ। जो मैंने इसका सुभाष चंद्रा वाला पार्ट जो स्टोरी सुनी थी वो ये था, Subhash Chandra is 55,000 crore worth of a person, maybe more, not less than that.
hmm.
ठीक है, मैंने उसकी कंपनी में जॉब भी करी है, तो मुझे पता है कि वो किस फाइनेंशियल वर्थ के हिसाब से है। और जिस टाइम पर मैं दवाई देता था लोगों को, मेरे गुरुजी बताते थे तो मैं दवाई देता था, तो मैं डेंगू की दवाई देता था, वो मुश्किल से 1500 रुपए की आती थी, और आदमी का प्लेटलेट काउंट अगर 10-15 हजार भी है तो बढ़ के एक डेढ़ लाख हो जाता था, and that too within 3 days time. तब मैं हीलिंग वगैरह कुछ नहीं जानता था, तो मेरे को गुरुजी बताते रहते थे टाइम टू टाइम, मैं कुछ ना कुछ करता रहता था ऐसी जब, और मैं कोई चार्ज भी नहीं करता था किसी से भी उस तरह की किसी चीज का। बट जब सुभाष चंद्रा की बेटी की डेंगू में डेथ हो गई, वो भी अपोलो के अंदर, तो मुझे रियलाइज हुआ कि ये 1500 रुपए बरकत वाले थे या नहीं थे। तो जब कभी हमें अपने किसी अपने का लॉस देखना होता है, it is a very big punishment, very very big punishment. हमें पता ही नहीं चलता। फॉर एग्जाम्पल, एक दफे मैं कहीं बैठा हुआ था, कोई बात चल रही थी, मैं ऐसी दुकान पे वो उसकी बात कर रहा था, मुहूर्त वगैरह की, कि शुभ मुहूर्त में काम करने से ये होता है वो होता है। तो उसने मुझे बंदे ने बोला कि यार देखो आप बेकार की बातें कर रहे हो, ये देखो ये सामने शराब की दुकान है, भीड़ लगी पड़ी है, यहाँ लोग एक के पीछे एक लाइन लगाकर खड़े हैं, लेकिन कुल मिला के इस दुकान का कोई मुहूर्त नहीं हुआ, कोई पूजा पाठ नहीं होती, कोई उसका नहीं होता, ताबड़तोड़ भीड़ आती है और पैसा ही पैसा आता है। तो मैंने सोचा ध्यान से, तो मैंने कहा आपका पॉइंट बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप उसका ना एंड रिजल्ट नहीं देख रहे। शराब के व्यापार में जितने भी लोग गए सारे ए टू जेड बर्बाद ही हुए, कोई एक भी आबाद नहीं हुआ। मैंने कहा विजय माल्या को देखो, पूरा घर और सिस्टम नीलाम हुआ। आप पोंटी चड्ढा को देखो, सब कुछ खत्म हुआ, दोनों भाइयों को रातों रात मार दिया गया, उनका बिजनेस टेक ओवर हो गया, सब कुछ हो गया। ऐसे करके अनगिनत एग्जाम्पल है। तो जब भी हम किसी के बुरे के हिसाब से अपना लाभ देखते हैं तो हमारा भी बड़ा नुकसान होता है, छोटा नुकसान नहीं होता।
फिर छोटे मोटे पनिशमेंट नहीं मिलते, बड़े पनिशमेंट मिलते हैं। जितने भी लोग ये सोचते हैं कि हाँ नहीं इसमें पनिशमेंट नहीं होता, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो मेरा इसलिए कहना है कि जब हम कोई एक काम करते हैं, जितनी बार भी हम किसी चीज, फॉर एग्जाम्पल जैसे डायबिटीज है, जब तक मैं ये सोचता रहूँगा कि सामने वाले की डायबिटीज मैं ठीक कर दूँ, इसके बदले मुझे पैसे मिल जाए, तब तक डायबिटीज ठीक ही नहीं होगी, क्योंकि फंडामेंटली मैं कहीं ना कहीं व्यक्ति को स्ट्रेस दे रहा हूँ,
हम्म।
वो ऑलरेडी स्ट्रेस में है, थोड़ी देर को रिलीफ हो गया एक स्ट्रेस के, तो मैंने कहा जड़ से मिटाओ इसे, let me wish कि यही हो। अब 15 करोड़ लोग तो कभी मुझसे कनेक्ट नहीं होंगे ना, पर 15 करोड़ लोग अगर ठीक हो जाते हैं हमारे इस थॉट प्रोसेस की वजह से, उसकी वजह से हमारे देश का जो सोशियो इकोनॉमिक सिस्टम जो है वो बहुत सीरियसली इंप्रूव हो जाएगा।
बिल्कुल फैक्टर। हम्म।
आप जितने भी क्योस देखिए वो जो हो रहे हैं वो एकदम से कंट्रोल। मैंने कहीं ये नहीं बोला कि हिंदू हो या मुसलमान हो, ईसाई हो या सिख हो, 15 करोड़ लोग जिनको मधुमेह बीमारी कहलाई जाती है आयुर्वेद के अनुसार, वो सारे ठीक हो जाए। क्योंकि ये बीमारी स्ट्रेस से होती है तो इन सबका स्ट्रेस वाला पार्ट हट जाए। 2025 तक का उसमें टाइमलाइन डाल दिया, क्योंकि अभी टाइम है। धीरे धीरे हर एक को कोई ना कोई एक ऐसा अवेयरनेस सिस्टम मिले जिसमें कि वो ठीक हो रहा है। मान लीजिए किसी को पैसे की तंगी है, अब पैसे की तंगी की वजह से स्ट्रेस हो गया, स्ट्रेस से उसकी बीमारी बढ़ गई, तो पैसे की तंगी ठीक हो जाए। मतलब हमारे देश में ऐसा फाइनेंशियल रेवोल्यूशन आए कि चारों तरफ, जैसे यूरोप या अमेरिका के अंदर सभी लोग अमीर हैं, ऐसे हमारे यहाँ भी सब लोग अमीर हो जाए।
हम्म।
तो 24 में मोदी का इलेक्शन है, 25 तक का मैंने टाइम दे दिया कि 31 दिसंबर 2025 से पहले ये चीज हो जानी चाहिए, तो वो वैसे ही होगी। पर फिर मुझे लगा कि मैं कोई भी एफर्ट करके अगर एक बार उसको ठीक कर रहा हूं तो अगली बार वो कैसे ठीक होगा। तो फिर मुझे एकदम से ध्यान आया कि अगर सबकी कुंडलिनी अवेकनिंग हो जाए, इंटरनली सभी लोग स्पिरिचुअल हो जाएं। स्पिरिचुअल का मतलब ये नहीं है कि आप नॉनवेज खाना छोड़ दें, आप शराब पीना छोड़ दें, आप, आप फंडामेंटली स्पिरिचुअल का मतलब है आप व्यक्ति को व्यक्ति समझो। आज व्यक्ति को कोई
फायदा और दूसरे का नुकसान नहीं।
मतलब हॉस्पिटल में आप जाइए, डॉक्टर सिर्फ ये देख रहा है कि उसको कितने पैसे बच रहे हैं, वो पेशेंट मरे जिए उसे कोई मतलब नहीं है,
हम्म।
उसका फायदा होना चाहिए, बाकी किसी भी चीज से किसी का भी वो। सो ये सारी की सारी चीजें नहीं होनी चाहिए, that's the objective जिसके लिए हम ये सारी चीज कर रहे हैं।
हम्म।
एंड हम उस जड़ को हिला रहे हैं जिस जड़ पे कोई टच नहीं कर रहा। फॉर एग्जाम्पल कुंडलिनी अवेकनिंग का प्रोसेस बात सभी करते हैं, बट कुंडलिनी अवेकनिंग का प्रोसेस इतना सिंपल हो सकता है that I have never heard of.
तो इस कारण से एक एस्पेक्ट को ध्यान करके, और जहाँ भी जिसको ब्लॉकेज लग रही है कि मान लीजिए जैसे आपने बोला मुझे ब्लॉकेज लग रही है, तो मैंने वो इमेज शेयर करी है, मैं उसकी एक पीडीएफ शेयर कर दूँगा। उस स्नेक की जो इमेज है उसको आप उसका प्रिंट आउट निकाल के रख लीजिए और उसके ऊपर बीज मंत्र लिखना शुरू कर दीजिए। जितना उसमें बीज मंत्र आप लिखेंगे एक तरी, और वो कुंडली आप स्वयं है, तो उतना ही वो बीज मंत्र आपके भीतर जागृत होता जाएगा, आपका कुंडलिनी अवेकनिंग उतना ही स्मूथ होगा। और ये तो अच्छा हुआ आज बाला मैम ने हाईलाइट कर दिया कि उसको वापस नीचे नहीं कर, नीचे बंद करना ही नहीं है, वो हमेशा सजग रहनी चाहिए, क्योंकि विष्णु जी लक्ष्मी जी के ऊपर शेषनाग हमेशा सजग है,
हम्म।
वो कभी भी डॉर्मेंट फॉर्म में नहीं है। तो जैसे जैसे वो सजग होता जाएगा हमारा सेंसरी मैकेनिज्म उतना ही इंप्रोवाइज होगा। ठीक है जी, चलिए स्टार्ट करें। मैं सबको म्यूट कर देता हूँ। एक तो सब लोग अगर पॉसिबल है तो वीडियो ऑन कर ले, जिनको कोई दिक्कत है तो वो ऑफ रख ले, बाकी मैंने ऑडियो ऑफ कर दिया सबका। और एक बार ध्यान से मेरे बैकग्राउंड में जो ये शेषनाग या नाग जैसा इमेज है, इस इमेज पे अपनी अटेंशन को ले जाएँ। और जब आज हम कुंडलिनी को इमेजिन करेंगे तो उस कुंडलिनी में जो स्नेक की फॉर्म है उसके पूरे शरीर के ऊपर श्रीम लक्ष्मी त्वम श्री सारे बीज मंत्र। अब ये सारे बीज मंत्र बेसिकली रिप्रेजेंटेशन है। आज तक मेरे जितने भी जन्म हुए, हर जन्म में मैंने कोई ना कोई एक बीज मंत्र की साधना करी, वो सारे बीज मंत्र इनके शरीर के ऊपर जागृत हो गए। तो ये मेरी आज तक की मोस्ट कॉन्शियस फॉर्म है जिनको भी मैं जान पाया। तो मैंने वो बीज मंत्र उनके ऊपर लिख दिए। उसी तरह से आप भी इमेजिन करेंगे कि जब आप अपने भीतर के उस नाग शक्ति को देखेंगे तो उस नाग के संपूर्ण शरीर पे बीज मंत्र लिखे हुए हैं। ये हमें कॉन्शियसली इमेजिन करना है। और जैसे मैंने कल बताया था कि इस तरीके से हाथ को ऊपर राइज करते जाना है, तो हमारे को सिर्फ इमेजिन करना है कि हमारी, जब मैं कह रहा हूं कुंडलिनी आरोहणम, तो कुंडलिनी जब ऊपर जा रही है तो मैं इस तरीके से उस हाथ को ऊपर हर चक्रा के तौर पे लेकर जा रहा हूं। जैसे जैसे मैं उसको ऊपर लेकर जा रहा हूं वैसे वैसे ये प्रक्रिया जो है ये आपको इमेजिन करनी है बस, कि जैसे मैं आरोहण बोल रहा हूं तो आपको बस मन ही मन इमेजिन करना है कि कोई व्यक्ति ऐसे करके कुंडलिनी को ऊपर बढ़ने के लिए प्रार्थना कर रहा है। ठीक है जी, चलिए स्टार्ट करते हैं।